नमस्कार, मैं Ravindra Kumar Meena, सहायक आचार्य भूगोल, आप सभी का स्वागत है भूगोल की इस कक्षा में। इस कक्षा के अंतर्गत हम भारत का भूगोल पढ़ रहे हैं और पिछले वीडियो सीरीज़ में हमने भारत के भूगोल के अंतर्गत भारत के जो कृषि प्रदेश हैं उनके निर्धारण की चर्चा की थी और उसमें हमने देखा कि डॉक्टर रंधावा के अनुसार डॉक्टर रंधावा महोदय ने भारत के कृषि प्रदेशों को पांच भागों में विभाजन किया था। आज हम उसी क्रम में भारत के जो कृषि प्रदेश हैं उनका जो पार्ट सेकंड है उसका अध्ययन करेंगे और पी सेन गुप्ता और जी एस दयाक महोदय के द्वारा जो भारत के कृषि प्रदेश हैं उनका निर्धारण किया गया है उसको हम यहाँ पे पढ़ेंगे। पी सेन गुप्ता ने अपनी पुस्तक जो है इकोनॉमिकल रीजनलाइजेशन ऑफ इंडिया में सर्वप्रथम भारत के को क्रमबद्ध कृषि प्रदेशों में विभाजित किया था। भारत के जो कृषि प्रदेश हैं उनका निर्धारण इन्होंने किया था और सर्वप्रथम उन्होंने क्लाइमेट के आधार पर भारत को चार कृषि पेटियों में डिवाइड किया और बाद में उन्होंने देखा कि जो फिजिकल फीचर हैं उनकी डाइवर्सिटी है, धरातलीय जो विविधताएं हैं और जलवायु को पुनः आधार मान के ग्यारह उप कृषि प्रदेशों में फसल साहचर्यता की विविधता के आधार पर और साठ कृषि लघु प्रदेशों का डिवाइडेशन उन्होंने किया है। तो उन्होंने 1968 में भारत को चार सम कृषि क्षेत्र, ग्यारह मध्यवर्ती क्षेत्र और साठ सूक्ष्म क्षेत्रों में विभाजित किया। ये यहाँ पे आपको नज़र आ रहे हैं। ये विभाजन उन्होंने कृषि, कृषि आगतों, निर्गतों, श्रम, सिंचाई, फसल, गहनता, वर्षा, मृदा सूचक स्तर आदि के विभिन्न प्रकारों के आधार पर किया है, जिनको हम डिटेल से यहाँ पे देखते हैं। इनके अनुसार भी पहला जो क्षेत्र है हिमालयी कृषि क्षेत्र है। इस कृषि क्षेत्र में वर्षा की विविधता पाई जाती है। यहाँ वार्षिक वर्षा औसतन 120 सेंटीमीटर से लेके और 250 सेंटीमीटर तक होती है। इसके अंतर्गत हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, कुमाऊं हिमालय, दार्जिलिंग, असम हिमालय, अरुणाचल प्रदेश आदि क्षेत्र आते हैं। कृषि की दृष्टि से यह बहुत अनुकूल नहीं है क्योंकि एक्चुअली यहाँ पे फिजिकल डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, क्षेत्रीय विविधताएं हम देखते हैं कि ये हिमालय पर्वत श्रृंखला है उसका पार्ट है। तो यहाँ पे दर्रे हैं, घाटियाँ हैं, घने जंगल हैं, ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं। फिर भी कुछ फसलें हैं जिनका यहाँ पे प्रोडक्शन किया जाता है, उनमें गेहूँ, धान, मक्का, चावल, सॉरी चावल की जगह चना है और आलू और कुछ फलें हैं जिनका प्रोडक्शन इस हिमालयी कृषि क्षेत्र के अंतर्गत किया जाता है।
दूसरा है पश्चिमी क्षेत्र। तो जो पश्चिमी क्षेत्र है इसको चार उपखंडों में डिवाइड किया गया है और चार उपखंड कौन-कौन से देखिए, पूर्वी मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, पूर्वी पहाड़ियाँ और पठार और पश्चिमी समुद्र तटीय प्रदेश। ये चार भाग हो गए कि सबसे पहले पूर्वी मैदान ले लिया, प्रायद्वीपीय पठार ले लिया, पूर्वी पहाड़ियाँ और पठार ले लिए और पश्चिम का जो कोस्टल एरिया है उसको ले लिया। अब फिर वो बता रहे हैं कि पूर्वी मैदान के अंतर्गत ब्रह्मपुत्र घाटी, उसकी निचली ब्रह्मपुत्र घाटी, पश्चिम बंगाल, भागीरथी डेल्टा, उड़ीसा के तटवर्ती क्षेत्र इसके अंतर्गत आते हैं। प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत छोटा नागपुर, ऊपरी महानदी बेसिन, उड़ीसा की पहाड़ी, बस्तर का पठार और मध्यवर्ती मध्य प्रदेश आते हैं। जबकि पूर्वी पहाड़ी और पठार के अंतर्गत यहाँ पे हम देखें तो ये मेघालय, मिजोरम, गारो की पहाड़ियाँ, मिकिर, कचर, खासी, जैंतिका और नागालैंड के क्षेत्र आते हैं तथा पश्चिम समुद्र तटीय प्रदेश के तहत खंबात की खाड़ी यानी खंबात का तट, उत्तरी कोंकण, कर्नाटका का दक्षिणी कोंकण तट, उत्तरी और दक्षिणी मालाबार तट आदि के क्षेत्र आते हैं। और इस क्षेत्र में जो बारिश है वो 100 से 125 सेंटीमीटर तक होती है। आर्द्र कृषि क्षेत्रों में उत्पादित होने वाली फसलों में यहाँ पे धान, तिलहन, गेहूँ, मोटे अनाज, चाय, नारियल, चना, गन्ना और जूट जैसी फसलों का प्रोडक्शन है जो इस एरिया में किया जाता है। तो ये पश्चिमी क्षेत्र है। तीसरा जो एरिया है बड़ा वो है अल्पार्द्र कृषि का क्षेत्र। इस क्षेत्र को स्थूल रूप से तीन उपखंडों में विभाजित किया जाता है, ऊपरी और मध्य गंगा का मैदान, अल्पार्द्र प्रायद्वीपीय पठार, अल्पार्द्र समुद्र तटीय क्षेत्र। ऊपरी और गंगा के मैदान के अंतर्गत ऊपरी गंगा का तराई क्षेत्र, पूर्वी उत्तर प्रदेश, मध्य गंगा का मैदान, इन सब एरिया को आप अच्छे से एटलस पे देख सकते हो। दक्षिण गंगा का मैदान, अवध का मैदान आदि क्षेत्र आते हैं। अल्पार्द्र प्रायद्वीपीय दक्षिणी आंध्रा तट, कृष्णा गोदावरी का डेल्टा, तमिलनाडु का समुद्र तट, दक्षिण पूर्वी तमिलनाडु, गुजरात का समुद्र तट आदि। यहाँ पे जो वर्षा है वो 75 से 100 सेंटीमीटर तक होती है और विभिन्न क्षेत्रों में वर्षा के औसत में डाइवर्सिटी है, विविधता है जो मुख्य रूप से पाई जाती है।
सिंचाई की सुविधा प्राप्त होने पर कृषि कार्य को प्रोत्साहन मिलता है और इस कृषि क्षेत्र में मुख्य रूप से निम्न फसलें उगाई जाती हैं: गेहूं, धान, गन्ना, चना, मक्का, मोटे अनाज, कपास, मूंगफली, तिलहन और तंबाकू जैसी फसलों का यहाँ पे उत्पादन है जो इस क्षेत्र में किया जाता है। पी सेन गुप्ता के अनुसार चौथा बड़ा क्षेत्र है शुष्क कृषि का क्षेत्र। इसके अंतर्गत देश के वे भाग शामिल हैं जहां कृषि कार्य के लिए जल की विशेष कमी है। इसके दो उपखंडों में उन्होंने इसको भी डिवाइड किया है कि शुष्क उत्तरी पश्चिमी प्रदेश और शुष्क प्रायद्वीपीय पठार, क्योंकि ये दोनों ही एरिया ऐसे हैं जहाँ पे जल की विशेष कमी है। शुष्क उत्तर पश्चिम मैदान के अंतर्गत राजस्थान का मरुस्थलीय मैदान, अर्ध मरुस्थलीय मैदान, उत्तरी पंजाब का मैदान, अरावली की पहाड़ियाँ, सौराष्ट्र कच्छ क्षेत्र, जबकि शुष्क प्रायद्वीप पठार के अंतर्गत ताप्ती, नर्मदा का दोआब, गोदावरी घाटी, भीमा कृष्णा नदी, तुंगभद्रा, रॉयल सीमा का पठार आदि क्षेत्र हैं। ये वो क्षेत्र हैं जहाँ पे शुष्क कृषि की जाती है और यहाँ पे मुख्य रूप से कपास, तिलहन, मोटे अनाज, गेहूं, मूंगफली, चना आदि फसलों को इस एरिया में उगाया जाता है। तो ये डॉक्टर पी सेन गुप्ता के अनुसार भारत की कृषि प्रदेशों का निर्धारण उन्होंने किया था, जिनमें उन्होंने चार भागों में भारत की कृषि प्रदेशों को डिवाइड किया। Thank you.